गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर सेवन के क्वेश्चन आंसर्स नोट करेंगे और इनको साइंस के रिकॉर्ड में आपको कर लेना है नोट डाउन करके। इससे प्रीवियस वीडियो क्लास में अपन ने फंक्शंस ऑफ फ्लावर्स देखे थे, जिसमें मेन फंक्शन था फ्लावर का कि वो प्रोड्यूस करते हैं फ्रूट और सीड्स। इसके अलावा अपन ने देखा था the transfer of pollen grains from anther to stigma of a flower is called pollination. ये अपन ने देख लिया था कि एंथर जो होता है ना, मेन मेल पार्ट होता है, ठीक है, जिसको एंड्रोशियम भी कहते हैं। ये क्या होता है, फीमेल पार्ट पे स्टिग्मा के थ्रू ओवरी तक या पिस्टिल तक ट्रांसफ़र होने की प्रोसेस ही क्या कहलाती है, पॉलिनेशन। ठीक है, इसको एक टर्म में अपन फर्टिलाइजेशन भी कह सकते हैं। The fusion of male and female sex cells is called fertilization. ये अपना कुछ फ्लावर्स के फंक्शंस थे। आज अपन इसके क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। देखिए फर्स्ट MCQs क्वेश्चन है, female reproductive part of a flower is called pistil. Pistil या ओव। तो इसमें देखिए pollen, stamen, pollen grains, male part stamen, male part pistil क्या है, फीमेल पार्ट है। इसमें ओवरी भी हो सकती है, ठीक है ना। इसमें दोनों आंसर है, पिस्टिल और ओवरी, दोनों का आप टिक कर लेंगे क्योंकि ओवरी और पिस्टिल एक ही चीज है। नेक्स्ट है second, male reproductive part of a flower is called stamen. ठीक है, फिलामेंट, एंथर। देखिए एंथर तो कॉमनली कब कहा जाता है, जब स्टेमन और फिलामेंट अटैच होते हैं। ठीक है, जब एंथर कहते हैं तो आप बेसिकली स्टेमन ही कर लें, क्योंकि फिलामेंट तो पार्टिसिपेट करता नहीं है, तो स्टेमन ही करते हैं पार्टिसिपेट, तो इसमें आंसर आएगा स्टेमन। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है, the transfer of pollen grains from anther to the stigma of a flower is called pollination. ठीक है ना, इसको पॉलिनेशन कहेंगे, वैसे फर्टिलाइजेशन भी कहते हैं, लेकिन प्लांट्स में बेसिकली इस टर्म को पॉलिनेशन के नाम से ही अपन प्रायोरिटी देंगे। पहले यदि पॉलिनेशन नहीं होता जब अपन फर्टिलाइजेशन बोल सकते थे, लेकिन पॉलिनेशन है ऑप्शन में प्रायोरिटी में, तो आप पॉलिनेशन ही टिक करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन है, after fertilization the ovules grow into seeds. ठीक है ना, अब देखिए फ्रूट भी हो सकता था, लेकिन यहाँ ओव्यूल्स की जगह यदि ओवरी होती ना, ओवरी या पिस्टिल, तब अपन फ्रूट्स कह सकते थे, क्योंकि ओवरी, कंप्लीट ओवरी किसमें कन्वर्ट होती है, फ्रूट में। लेकिन ओवरी में भी ओव्यूल्स होते हैं, वो किसमें कन्वर्ट होंगे? सीड्स में, ठीक है। इसलिए अपन ने सीड्स को प्रायोरिटी दी है, ना कि फ्रूट को। तो आप इसमें बी टिक कर लेंगे। नेक्स्ट है fifth question, which of the following is part of a leaf. इनमें से कौन से पार्ट्स लीफ के हैं? पिटियोल है, लीफ ब्रांच से अटैच रहती है पिटियोल वाले पार्ट से, लोअर एंड से। लैमिना है, लैमिना देखिए ये इसकी आउटर बोर्डेड पार्ट को लैमिना कहते हैं। मिडरिब भी होती है जो कि सेंटर से एक बड़ी वीन निकलती है। ऑल ऑफ these, तो ये ऑल ऑफ these ही आएगा क्योंकि ये तीनों पार्ट्स क्या हैं, लीफ के हैं, तो इसमें डी टिक करेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है sixth, it is not easy to pull out the weeds plants from the soil because it has a strong roots. देखिए जो वीडिंग प्लांट्स है, जो कि अपनी जो मेन क्रॉप होती है, मेन क्रॉप के साथ अनवांटेड प्लांट ग्रो कर जाते हैं, तो वो सॉइल में स्ट्रॉन्ग क्यों होते हैं? क्योंकि उसकी रूट्स क्या होती है, डेप्थ में होती हैं, और यदि आप उनको उखाड़ते हैं, ठीक है ना, तो आपको ज़्यादा ताकत लगाना पड़ता है, ये इजी नहीं होता है। तो रूट्स होती है डेप्थ में, न कि स्टेम, लीव्स, फ्लावर्स। तो इस रूट इसमें आप राइट ऑप्शन टिक करेंगे। नेक्स्ट है question number seven, we see red coloured veins on the white flower of cut blossom stem dipped in a glass containing red colour flower, this show conduction of a water by. तो ये क्या होगा, स्टेम के थ्रू अपन ब्लासम स्टेम डिप्ड को क्या करेंगे, कटे हुए स्टेम को यदि पानी में, ग्लास के वाटर में डिप करेंगे तो पानी क्या होगा, अपवर्ड जाएगा और उस लीफ का कलर चेंज हो जाएगा, ठीक है, रेड रेड कलर हो जाएगा, तो इसमें स्टेम आएगा, ठीक है, इसमें स्टेम आप कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिलअप्स वगैरह अपन नेक्स्ट वीडियो क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you, have a nice day.